गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है 30 march 2022 के Current Affairs और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कर नए दिन के Current Affairs को। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बट शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं हमारे वीडियो का लाइक का टारगेट है 200 लाइक्स। गाइज ये जो लाइक का टारगेट है वो अचीव करना करवाने में हमारी हेल्प जरूर कीजिएगा, जैसे कि आप लोगों ने 150 लाइक का टारगेट पूरा किया है। Thank you everyone. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के आपके पहले क्वेश्चन के साथ। ऑस्कर अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार किसे दिया गया है? ये विल स्मिथ को दिया गया है। ऑस्कर अवार्ड 2022 समारोह का आयोजन लॉस एंजलिस अमेरिका के डॉल्बी थिएटर में हुआ। वर्ष 2022 में ऑस्कर अवार्ड का चौरानवेवां संस्करण आयोजित किया गया। ऑस्कर अवार्ड एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है जो कि फिल्म उद्योग में कलात्मक और तकनीकी योग्यता वाले लोगों को दिया जाता है। इस अवार्ड समारोह में भारतीय film writing with fire best documentary feature की कैटेगरी में नोमित नॉमिनेट की गई थी। इस बार की 2022 के विजेता की सूची है सर्वश्रेष्ठ फिल्म कोडा, अभिनेता विल स्मिथ किंग रिचर्ड की फिल्म में, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री Jessica Chastain the eyes of Tammy Faye और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक Jane Campion the power of the dog, the सर्वश्रेष्ठ documentary feature summer of soul, सर्वश्रेष्ठ sporting actress supporting actress Ariana DeBose West Side Story और आयोजन स्थल लॉस एंजलिस चौरानवेवा संस्करण इस बार आयोजित किया गया था। Broadcast audience research council India यानी कि बार्क के नए अध्यक्ष शशि सिन्हा, इन्होंने पुनीत गोयंका का स्थान लिया है। ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल स्थापना 2010, मुख्यालय मुंबई में है और अध्यक्ष हैं शशि सिन्हा, सीईओ हैं Nakul Chopra. Swiss Open super 300 badminton tournament 2022 में महिला एकल का खिताब पीवी सिंधु भारत इन्होंने जीता है। इन्होंने फाइनल मुकाबला में थाईलैंड की बुसा बुसानन ओंगा बामुरुंगफान को हराया था 21-16 से और 21-8 से और सुपर 300 बैडमिंटन चैंपियनशिप टूर्नामेंट 2022 का खिताब इन्होंने जीता।
विश्व रंगमंच दिवस 2022 कब मनाया गया? 27 मार्च को। हर साल 27 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान आईटीआई केंद्र द्वारा विश्व रंगमंच दिवस को मनाता है। इस बार का जो थीम है वो है theatre and a culture of peace. United Nations Programme UNEP द्वारा जारी वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अनुसार दुनिया का सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण वाला शहर मुरादाबाद, भारत का। यूएनईपी द्वारा जारी वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारत का मुरादाबाद शहर दुनिया का सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण करने वाला शहर है। अधिकांश जो अधिकतम जो है यहाँ पर मुरादाबाद में जो डेसिबल है वो है 114, जो कि ध्वनि प्रदूषण दर्ज किया गया है। यह प्रदूषण फ्रंटियर्स रिपोर्ट की तीन पर्यावरणीय पर्यावरणीय मुद्दों की पहचान करके उसको समाधान के उपाय प्रदान करती है, ताकि जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण व जैव विविधता के अनुसार ये संकट को संबोधित किया जा सके। टॉप तीन है ढाका, मुरादाबाद और यहाँ पर इस्लामाबाद। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली स्टील सड़क का निर्माण कहाँ पर किया गया? सूरत, गुजरात में। सूरत के गुजरात में पहली स्टील सड़क का निर्माण किया गया। इस सड़क स्टील के कचरे यानी कि स्टैक से बनी है और ये सड़क एक किलोमीटर लंबी और छह स्टील लेन से बनी है। इसका सड़क का निर्माण कई साल की रिसर्च के बाद वैज्ञानिकों ने सूरत के स्टील स्टील के कचरे को प्रोसेस करवाकर यहाँ पर करवाया गया है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने हर वर्ष किस दिन राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस को मनाने की घोषणा की? पांच अक्टूबर को। ठीक है, ये अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओबिदुल्ला खान हेरिटेज हॉकी विश्व कप दो, हॉकी कप 2022 का खिताब भारतीय रेलवे ने जीता है और इसके फाइनल मुकाबले में रेलवे स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड की टीम के अंतर्गत आर्मी 11 को हराकर हॉकी कप का खिताब जीता है। आयोजन स्थल भोपाल एमपी में है। भारत की पहली एल्यूमिनियम बॉडी वाली हल्की ट्रेन का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? कोलकाता में। आवास एवं शहरी मंत्रालय के मंत्री के सचिव मनोज जोशी ने देश के पहली हल्की वजन की ट्रेन जो है इसका उद्घाटन कोलकाता में किया। यह ट्रेन महाराष्ट्र ट्रेनों की पुणे प्रोजेक्ट के लिए एल्यूमिनियम बॉडी से बनी देश की पहली हल्की ट्रेन है। इसे पुणे मेट्रो में चलाया जाएगा। इसका निर्माण भारत की टीटागढ़ वैगन्स कोलकाता में किया गया है।
ट्यूलिप उत्सव 2022 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ? ये श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर में आयोजित किया गया है। यहाँ पर ट्यूलिप उत्सव जो है 2022 में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप्स गार्डन श्रीनगर में है, वहां पर इसका उद्घाटन किया गया। यहाँ पर विभिन्न हिस्सों से हजारों पर्यटक कश्मीर में आते हैं घूमने के लिए। टेस्ट का क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का चेयरमैन किसे बनाया गया है? कमेंट सेक्शन में आप अपना रिप्लाई जरूर कीजिए। आपको ये वीडियो कैसे लगा उसका भी आप रिप्लाई कर सकते हैं। 150 लाइक का हम टारगेट जो हमने यहाँ पर 200 लाइक का जो टारगेट है वो यहाँ पर पूरा करने में हमारी हेल्प जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, अपना सपोर्ट जरूर दिखाइए। Thank you.